तो यह अगर आपके बैंकिंग के लिए प्रिपेर कर रहे हैं कि आपको यहां पे बहुत सारी नॉलिज मिलने वाली है और बहुत सारे कोशन्स आपको मिलने आ रहे हैं और मॉटिवेशन के लिए एक बार हमारे सार नुग्ष वीडियोस डालते वह भी लिगूट करते हैं कर सी बाहर से मॉटिवेशन अगरियोस देख लेए कुछ है तो और के सी की स्टोरी पढ़ लेते हैं तो उससे ठोड़ए देल के लिए माइसन होगा लिकिन वो नहीं अब आपकी सोचे ना कि जैसे दर्शक माजिर के उनको मॉटिवेशन कितना तगड़ा होगा जो कि उन्हें बारिश की परवा करें ना कपड़ों की ना अपनी फैमिली की and he made a commitment that I will make that road without the help of any subsidy and like that मॉटिवेशन आपके अंदर से आपको बाहर से कुछ वीडियो देखने से मॉटिवेशन तो आ जाएगा लेकिन वह स्टेबल नहीं होता है तो इसलिए आपको जब भी कुछ इसे कुछ लोग होते हैं वह आप लोगों को बाते कहते हैं तो प्लीज अवाइड कीजिए जो लोग एक साल दो साल तीन साल से त्यारी करें कई लोग पावा साल से भी त्यारी करें लेकिन यह कि अगर उनको कोई भी चीज उस लेवल तक नहीं पहुचा सकती है तो इसलिए कोशिश करें कि अपना मॉटिवेशन लेवल आप रखें और डेली पहले दिन के सब्सक्राइब करने के लिए अच्छा तो कोशिश करें कि आप अब्रिवेशन पर फोकस रखें जैसे जो भी कोशिशन आता है तो उसका अब्रिविशन ध्यान रखें जैसे कि देखो सिब्ल का है मुंबई में और सिब्ल की फुल फॉर्म क्या है वह आप कॉमेंट में लिखेंगा तो यह कि आपको याद रहेगी हैं सिब्ल की फुल फॉर्म ठीक है फ्रेंड्स जो आपको अपटी इमेल आइडी कॉमेंट में लिखेंगे तो आपको हम लोग मेल कर देंगे इस सारे जो वीडियो के जो इतने भी कोशिशन पूछेंगे तो कोशिश कीजिए कि वैसे आपको ये वीडियो सुनें तो ज्यादा अच्छा से तरफियर कर सकते हैं मां यह टेगलाइन किस बैंक की है वर्ल्ड लोकल बैंक है इसका अंसर है एचस पीसी इस लिए टेगलाइन है सटुरट और लिगॉजट जो है तो minimum 100 रुपे और maximum 100 रुपीज है ऐसी गिफ्ट कार्ड होता है जो आप किसी को गिफ्ट दे सकते हैं रुपीज मिनिमम हेंड़ है और 50 थाउजन मैं और आपका इस तरह से कार्ड की लिमिट्स वगेरा पूछ सकते हैं और कार्ड कितने से इसको टॉप अप कर सकते हैं वो सब आप डेविट कार्ड ही देखेंगे प्लेटियम डाइमेंड इस तरह के कार्ड में तो यह है तो वह पेपर टफ बनाने की जासर किया जाता है एक कार्ड है वर्चुल कार्ड करके उसके बारे में फटाना चाहूंगा आपको देखिए कुछ लोग क्या होता कि कार्ड अपन कार्ड का ही रूप होता है लेकिन उसमें क्या है कि आपको 48 आवर्स में वह पैसा खतम करना होता है और या फिर एक ट्राजेक्शन में उतना पैसा करना होता है वच्छोल कार्ड में भी ऐसा है कि मिनिम्म रूपीज हंडड और मैक्सम फिप्टी ताउजन अ वह barbar के पैसे किस कौह बोल थैंवर्स को बोलते हैं फरूड नीकिसा में वीडियो बना रही है कंछाnothing तो आप उसको बहुत सकते हैं तो पॉमोलोजी किस से रिलेटेट है फूट से लेटेट है कई बार टैग लाइन्स और कई बार मर्जर वगएरा जैसे कि बैंक अब बैंक है तो इस तरह कोशन भी कई बार आ जाते हैं कि कौनकुंछ किस में बढ़ जाता है जो भी आपके बैंक एक जाता है अभी इंकम डेश डिपार्टमेंट ने एक गोशना किया कि आप पैंक कार्ड जिनके पास नहीं है वह अधार कार्ड से भी आई ट्याइट कर सकते हैं कि इसमें कितने दिन में इंफॉर्मेशन देनी होती है देखिए इसमें दो क्लॉज होते हैं एक तो 30 डेज का टाइम होता है और दूसरा गया है कि अगर लाइज पिर बात आ रही है तो 48 आबस का टाइम में इंफॉर्मेशन प्रोइड करने होती है कि डिजीज केस का सैटल्मेंट कितने दिन में हो जाना चाहिए तो इस फिफ्टीन डेज नंदन निलेकानी कमिटी किस चीज के लिए थी पर्मोशन और डिस्ट्र टांजिक्शन जो यह बैंक्स वगारा बोल रहे हैं कि डिस्ट्र टांजिक्शन करो पैसिक कम यूज करो कैश कैश की आदत बंदो ऐसे करके डाइगलाइन वगारा भी यूज कर रहे हैं तो यह किस लिए नंदन निलेकानी कमिटी नहीं बोलाएं कि प्रमोशन और डिस्ट्र टांजिक्शन बरों वह सेफ्टी है कि आप तीके नोट चाबने में कितना पैसा वेस्ट होता है और वह सब्सक्राइब पंदरा साल है इस बेए फ्लेक्सी पे आउस लोग दो बॉर्वर इस एचिवल फॉर एडिशन प्रंटी परसेंट लोग अभी जैसे यूनियन बजर्ट लाउंच हुआ है तो वह भी कोश्चन्स बन सकते हैं वह भी आपको करेंगे तो कुछ कोश्चन्स ज है कई जैसे भोश्चनाएं करी गई है ना आयुश्मान भारत पर कितना खर्च होगा इस तरह ऐसे बन जाते हैं यूनियन बजर्ट पढ़ना आपको ज़रूरी है एक वर्ड लाउंच हुआ है यूनियन बजर्ट से रिड़ेड़ है बताने चाहिए वह क्या चीज़ है वह एक एलेक्रिक कार्स को प्रमोशन करने के लिए जो है आने वाले तीन सालों में 10,000 करोर पर करेंगे कैसे कर्च होंगे वह एक तो एलेक्रिक कार होगी तो उसके च चार्जिंग पॉइंट्स बना दी जाएंगे तो वहां से आपको अपना कार को चार्ज कर सकते हैं तो इस तरह के रिफिलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे तो उस पर जो है दजार करोर रुपे का कर चाहेगा और कई बार नो डेज वाले कोश्चन भी बहुत इंपर्ट हो कौन है आपका जैसे कोई हार फिलार में चेंज हुआ हो तो वह आपका करन ठेर को बन जाता है तो वह भी आप कुश्चन्स देशके तो इसको प्रिंट लेकर वह भी पढ़ सकते हैं तो यह वीडियो इसलिए है कि आप सोन की इसली लिए कर सकते हैं हर घर जल यह जो है इस यूनियन बजट में गहां गया और यह कब तक पूर होगा 2024 टक वर्ल्ट ट्रेड और इसका है तो यह कोश्चन्स भी आ सकते हैं उशात रोड कमिटी है किस से रिलेटेड है यह आप कॉमेंट में लिखेंगे पेमेंट बैंक है किस कमिटी से रिलेट अधिशा देती जाईए है हां फ्रेंड्स हमारा एक है कि यूट्यूब में थाउजंड सब्सक्राइबर्स वाले ही लाइव दे सकते हैं तो वह पहले चल रहा था वह ब्लैट्वर्म बंद हो गया है तो कुश्च करेंगे कि हजार हो जाएंगे जैसी सब्सक्राइब बड़ों पर्देष में जो है गल बड़ों परदेष जो यह उजन है उसमें जो है गल्चार एटिक दूआब को कितना उसरी से बह्न लॉट्स कर दिए गवर्मेंट ने जिसका नोडल बैंक कौन सा के एजुक्शन लोन का भी यह है एक स्कीम है में ग्लोबल एडवांटेज इसमें मोराटोरियम पीरेट कितना होता है यहाद रखिए एजुक्शन लोन में मैक्सिम्म मोराटोरियम सिक्समांथ है आई आरे रोबोट किस बैंक ने सुरू कर रहा है यह अपना बर्मन क्या है एक एथलेट है जिसको कि यूनो ने यूनो का ब्रांड अंबेस्डर बनाए गया है अगर आप रिटेल नेट बैंकिंग से अगर कोई टांशन करते हैं तो इस पर बैंक को कॉस्ट क्या पड़ती है सिरफ पचास बसे और बैंक में जाके करते हैं तो इसलिए आज कल जो है डिजिटल बैंकिंग या डिजिटल टांशन को बढ़ावा दिया जा रहा है एक आपने टर्म सुना होगा बूलियन मार्केट आपको बताने है किस से रिलेटेट है बूलियन मार्केट इस रिलेटेटेट विद गोल्डन सिल्वर ट्रेडिंग चेर्मन ऑफ इंसल्वेंसी एंड बैंकरप्सी बोर्ड ऑफ इंडिया यह बोर्ड बनाए गया है जिसमें की बैंकरप्ट जो जाते हैं अपनी जो गयरा उनसे रिलेट होगा तो इसके चेर्मन है एंस साहू जी जो आर्बिये ने लाइसेंसे इसू करें प्रेमेंड बैंक को कि आपना जो है कस्टमर जोड सकते हैं उनसे लिपाजिट डे सकते हैं तो वो अंडर किस क्या आता है वो आता है बैंकिंग रेग्रिशनेट 1949 के अंडर वो इसका आंसर है अंसिक्योड और कमर्शल पेपर को क्या बोलते हैं प्रॉमसी नोट बोलते हैं बैंक बोर्ड विरो कब लॉन्च हुआ था यह वाज़न 2016 बैंक बोर्ड ब्यूरो ये इंदर धनुशन मिशन जंडर आता है इसमें कि जो बोर्ड मतलब ये कि हाईयर पोस्ट में है तो उनका सेलेक्शन कौन करेगा और क्या कराइटी दिया हुआ तो वो सब चीजें इसमें बताई नहीं थी ऐसा ही ये जो है इको